So hey what's up guys, I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं cricket 19 में, इस साल की जो आईपीएल है वो। और कल की मैच भी बहुत ज़्यादा टफ हो चुकी थी, लेकिन हम कैसे तो करके जीत चुके हैं। एंड आज की जो मैच है Kolkata Knight Riders versus Bengaluru, Royal Challenge Bangalore के बीच में है। मैंने गलती से कबड्डी के टीम का नाम लेने जा रहा था बेंगलुरु बुल्स, लेकिन कोई नहीं, रॉयल चैलेंजर बैंगलोर और कोलकाता की टीम में मैच है। और आज हम चूज़ करने वाले हैं रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर टीम को हमारी ओर से। और कल एक भाई ने मुझे सजेशन दिया था कि भाई तू इजी पे खेलता, तो भाई मैं इजी पे नहीं खेलता, मैं मीडियम पे खेलता हूँ। लेकिन तूने कहा था कि यार हार्ड पे खेल, तो जी बिल्कुल आज मैं हार्ड में खेलने वाला हूँ, लेवल पूरा हार्ड रहने वाला है। तो देखते हैं आज की मैच कौन जीतता है। तो फिर चलो स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर जो है वो मैच स्टार्ट होते हुए अभी दोनों टीम के जो कप्तान हैं वहाँ जाएंगे। एंड रॉयल चैलेंज Bangalore की तरफ से तो virat kohli आएंगे, लेकिन Kolkata की टीम से कौन आएगा वो देखना पड़ेगा।
Ladies and gentlemen, good evening to you all. For this T20 between the going down to the middle now, the captains are there for the toss.
हम लेंगे tales. ये समझ में नहीं आ रहा है कि कौन आया है कोलकाता की टीम से टॉस उड़ाने के लिए, लेकिन हम जीत गए टॉस और हम लेंगे बॉलिंग। और आपको जैसे कि पता है कि हम सिर्फ बैटिंग करते हैं तो हम बॉलिंग जो है वो सिमुलेट कर देंगे।
The visitors win the toss and will bowl first.
चलो फिर मिलते हैं हम अपने बैटिंग के टाइम पे। और यहाँ पर कोलकाता टीम की बैटिंग जो ख़त्म होते हुए 169 रन जो है बनाई है कोलकाता टीम ने और टारगेट दिया है 170 रन का। और यहाँ पर virat kohli आए हैं ओपनिंग के लिए पार्थिव पटेल के साथ। तो पहले गेंद यहाँ पर खेलेंगे virat kohli और ये हार्ड मोड है, बाद में आपको वापस एक बार बता दूँ। और यहाँ पर पहली गेंद पे एक रिस्की रन, लेकिन जो गेंद है वो Stump पे नहीं लगी, सो इस वजह से वो जो पार्थिव पटेल जो है वो बचते हुए।
This could be out. Off the mark there. Good shot.
भी देखते हैं दूसरी गेंद इस ओवर की क्या होता है।
और यहाँ पर विकेट जाते हुए
Loud shouts of catch. Was there any bow on it?
Parthiv Patel पहले ही गेंद पर आउट हो चुके हैं।
The batsman's out faster than he got in.
और यहाँ पर हम कोई भी चैलेंज नहीं लेंगे क्योंकि हमें नो चैलेंज, हमें आवाज़ जो है सुनाई दे चुकी है। और यहाँ पर बेहतरीन कैच wicket की तरफ से, Wicket की तरफ से शायद से दिनेश कार्तिक ही रहेंगे।
That's an important wicket.
और यहाँ पर एडम देसाई, और यहाँ पर ऊपरी भाग पे लगते हुए गेंद और एक रन आसानी के साथ। आज थोड़ा डिफिकल्टी हमें महसूस हो रही है खेलने में। और यहाँ पर
Great work. Held their nerve while the ball was in the air and takes a good catch.
Virat Kohli out होते हुए 5 गेंदों में 3 रन। शेमरन अभी हिटमायर जो है वो आ चुके हैं। 3 रन आए पिछले ओवर से, देखना होगा इस ओवर में कितने रन आते हैं। बाउंड्री तो अभी तक आई नहीं है
Couldn't have hit that any better.
और शायद से बाउंड्री हो सकती है। और यहाँ पर पहली बाउंड्री बेंगलोर की टीम से आते हुए है। बेहतरीन शॉट यहाँ पर देसाई की तरफ से। ऐसे अगर गैप में अगर गेंदें मारते रहे तो जी बिल्कुल। और यहाँ पर और एक बेहतरीन शॉट और ये गया 1 बाउंस 4 रन के लिए।
Nothing wrong with that delivery. Just a superb shot.
और इस ओवर में अब तक 2 चौके आ चुके हैं, सो अभी राहत के साथ मिल चुकी होगी थोड़ी बहुत बेंगलोर की टीम को। और यहाँ पर
Big appeal, but did the batsman get anything on it?
wicket जाते हुए Desai भी आउट होते हुए लालच दिया और यहाँ पर देसाई लालच में फंसते हुए और कॉट एंड बॉल होते हुए विकेट के हाथों।
The whole team running over to celebrate. This one means a lot.
2 चौके मारे थे, अगर ये गेंद अगर डॉट भी जाती तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन लालच दिया गेंदबाज ने। बहुत बेहतरीन गेंदबाज यहाँ पर 2 चौके खाने के बाद एक बेहतरीन विकेट लेते हुए।
That's four. Superb shot.
और यहाँ पर आते ही लगा दिया है चौका, बेहतरीन शॉट यहाँ पर श्रीवास्तव के बल्ले से। यहाँ पर गेंदबाज जो है वो गेंदों को जरा बाहर रखने की कोशिश कर रहा है और एक बेहतरीन गेंद यहाँ पर अंदर की तरफ आते हुए।
On the drive, but can't connect. Really misjudged that.
पहली 4 गेंदें ऑफ Side में रखी और पांचवी गेंद जो है सीधा स्टंप के इधर लाने की कोशिश की और कामयाब भी हुए।
Accuracy is the key. You miss and it'll smash into the stumps.
And यहाँ पर चौथी विकेट, शायद से Bangalore जो है वही मैच वन साइड हारने वाला है, अभी मुझे ऐसा लगने लगा है।
What a ball.
माफ़ करना अगर बैंगलोर की कोई फ़ैन है तो। मैं पहली बार खेल रहा हूँ hard mode पे, तो इस वजह से ऐसा हो रहा है, बाकी कुछ नहीं, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूँगा।
Stoinis is the new batter at the non-striker's end.
और यहाँ पर बेहतरीन शॉट यहाँ पर शिमरन हिटमार के बल्ले से आता हुआ पहला छक्का इस पारी का यहाँ पर बैंगलोर की टीम से शिमरन हिटमार ने लगाया है।
Nice shot.
अभी अगर इस ओवर में एक ही रन भी आए तो अभी बहुत है। आखिरी गेंद इस ओवर की देखना पड़ेगा क्या होता है। विकेट तो बिल्कुल भी नहीं जानी चाहिए यहाँ पर बैंगलोर की तरफ से, तो यही सोच रहे होंगे। और यहाँ पर
Big shout for that one.
Wicket नहीं जानी चाहिए बोला और विकेट। और यहाँ पर हम रिव्यू ज़रूर लेंगे
Pressure is building here. Two quick wickets.
क्योंकि पहले ही बहुत विकेट जा चुके हैं।
Stoinis gives the signal. The review is on.
देखते हैं अगर नो बॉल रहेगा तो मज़ा आ जाएगा, लेकिन नहीं होगा, ऑब्वियस सी बात है, बिल्कुल भी नहीं है। बल्ले को गेंद नहीं लगी, बहुत दूर है, लेकिन देखना पड़ेगा सीधा आके पैड्स को लगी तो आउट ही रहेंगे, लेकिन मैंने एक रिस्क लिया है, देखना पड़ेगा क्या होता है। और यहाँ पर बॉल ट्रैकिंग कब आएगी यार, एज तो बिल्कुल भी नहीं लगा। और यहाँ पर हॉटस्पॉट आते हुए यार बहुत दूर है, नहीं लगी बल्ले को। बस अभी हम बॉल ट्रैकिंग का व्यू देखना चाहते हैं, जल्दी से लाओ यार, जल्दी से। अरे भाई लाओ जल्दी, कितना देर लगा रहे यार। जैसा अभी आएगा, मेरे को लग रहा है अभी आएगा। जब आ गया, बाहर जाएगी क्या क्या, Pitching in line.
Hitting in line. The decision stands.
और यहाँ पर Wicket hitting,
Out.
और यहाँ पर रिव्यू भी गवाते हुए बेंगलुरु की टीम।
And the decision stands.
और स्टोइनिस आउट हो गए 1 run पे।
Out. That was their final review. The new batsman will be down at
और यहाँ पर Washington सुंदर आते हुए अगर एक पार्टनरशिप भी हो गई तो भी ये मैच जीत सकती है, लेकिन देखना पड़ेगा कोई साथ देने के लिए है कैसे शिमरन हिटमार को। और यहाँ पर शिमरन हिटमार खुद आउट होते हुए
Takes it. Great catch.
बहुत ज़्यादा तकलीफ उठा रहे हैं यहाँ पर। यहाँ पर डैनियल आते हुए, अभी ये तो पहले गेंद है यहाँ पर डैनियल की। बढ़िया तरीके से तो timing नहीं हुई थी, लेकिन Boundary जाते हुए।
Precision. Just a great shot.
यहाँ से अभी मैं हर एक शॉट जो उठा के खेलने वाला हूँ, भले विकेट जाए या जाए कुछ भी हो जाए, क्योंकि इतना बुरी तरीके से हारते हुए हम नहीं देख सकते यहाँ पर बेंगलोर की टीम को। और यहाँ पर एक बढ़िया टाइमिंग के साथ छक्का जाते हुए,
Hit that hard and fast.
बहुत लंबा छक्का गया यहाँ पर। ये इतनी देर से कहाँ पे था? 135 मीटर का छक्का मारा है। डैनियल अब तक कहाँ पे थे? पहले ऊपर आ जाना चाहिए था। और एक बेहतरीन टाइमिंग के साथ ये गया लंबा सा छक्का।
6. What a shot.
132 metre का मतलब बेहतरीन बल्लेबाजी कर रहे हैं यहाँ पर डैनियल, बहुत बड़े लंबे लंबे छक्के लगा रहे हैं। और यहाँ पर वॉशिंगटन सुंदर अपनी पहले गेंद खेलने के लिए रेडी है। ओ my God,
And this is so high, it'll bring rain.
सोचा भी नहीं होगा कि सुंदर ऐसा शॉट मारेगा। 118 मीटर का लंबा छक्का सुंदर के बल्ले से आता हुआ, आइडियल शॉट था एकदम बिल्कुल। फिफ्थ गेंद इस ओवर की,
Boom! That's gone for 6.
थोड़ी सी भी टाइमिंग अगर यहाँ वहाँ हो जाती तो यहाँ पर विकेट हो सकती थी, क्योंकि वहाँ पर एक फील्डर भी मौजूद था इस वजह से। लेकिन रिस्क उठाएंगे तभी तो जीत पाएंगे। ओ my God, ये कौन सा शॉट है?
Oh, nice shot.
84 metre का। हमने सोचा भी नहीं था कि वहाँ पर शॉट मारना है, लेकिन जिस तरह से छक्का गया है देखते ही बनता। वो यहाँ पर वॉरियर आ चुके हैं अपनी आखिरी ओवर में, 4 विकेट ले चुके हैं वॉरियर भी, आखिरी ओवर है उनकी। और आखिरी ओवर में भी एक विकेट लेके जाएंगे क्या? जी बिल्कुल,
Great catch. That's out.
5 wicket हो चुकी है यहाँ पर। डैनियल को भी आउट कर दिया यहाँ पर वॉरियर ने, 5 विकेट ले लिए हैं। और यहाँ पर टीम साउथी आते हुए यहाँ और बेहतरीन गेंदबाज यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। अभी बस एक ही बल्लेबाज है यहाँ पर, वो है वॉशिंगटन सुंदर। और वॉशिंगटन सुंदर ने भी उठा के ही दे मारा, विकेट गई, इसका कुछ उन्हें ज़्यादा गम नहीं है ना ही डर है।
Oh, that bat is all middle. The crowd on their feet. Where will this one go?
और 100 रन चाहिए, Over तो बहुत सारे बचे, 14 ओवर है, लेकिन विकेट नहीं है यहाँ पर। और एक बेहतरीन शॉट और एक बाउंड्री।
Poor line from the bowler and punished for it. 4 runs.
और यहाँ पर फील्डिंग में एडजस्टमेंट होते हुए विकेट जाने के बावजूद इस ओवर में 10 रन आते हुए 3 गेंदों में। और यहाँ पर और एक करीबी मामला हो सकता था, लेकिन Gap में थी गेंद और बाउंड्री मिलते हुए।
Perfect technique and placement.
और यहाँ पर एक ऊपर से शॉट मारा, लेकिन बाउंड्री मिलती है यहाँ पर।
Good shot.
बेहतरीन गैप में थी गेंद और इस वजह से गैप देख के ही ऊपर से उठा दिया शॉट यहाँ पर नरीन के गेंदबाजी पे यहाँ पर सुंदर ने। सो बढ़िया बल्लेबाजी अब तक देखने को। और यहाँ पर एक बेहतरीन शॉट यहाँ पर सुंदर के बल्ले से आता हुआ, और एक इस बार नीचे से खेला शॉट, ग्राउंड शॉट खेला और ये भी गेंद गैप में ही मारी।
And that's 4.
और यहाँ पर एक बेहतरीन शॉट सुंदर के बल्ले से आता हुआ और बाउंड्री मिलते हुए यहाँ पर, और बाउंड्री के साथ अपने अर्धा शतक भी कंप्लीट होता हुआ सुंदर का।
Solid shot. Goes for 4. Shot. And that's 50 already.
बेहतरीन बल्लेबाज यहाँ पर सुंदर की तरफ से अपनी टीम को जितवाने के लिए सक्षम है अकेले ही।
This has been a roaring performance.
टीम सऊदी को बस 2 गेंदें खेलनी है,
He's beaten all ends up by that.
लेकिन Wicket जाते हुए यहाँ पर टीम सऊदी की क्लीन बोल्ड होते हुए बॉल को समझ नहीं पाए। यॉर्कर गेंद थी, मारना कहीं और चाहते थे और गेंद कहीं और थी। और यहाँ पर 8 विकेट जाते हुए Bengaluru की टीम से आसानी के साथ हो सकते हैं, लेकिन विकेट कम है यहाँ पर।
Bit of a task for the new batsman here, trying to turn.
और यहाँ पर बेहतरीन पुल shot और बाउंड्री आते हुए सुंदर अकेले ही अपनी टीम को किनारे तक पहुँचाने के लिए मेहनत करते हुए।
Oh, great shot.
और यहाँ पर पैरों पर गेंद थी, लेकिन जिस तरह से फ्लिक शॉट जो खेला है और एक बाउंड्री आते हुए इस ओवर से पहले ही 2 गेंदों में 2 बाउंड्री आते हुए।
Solid shot. Goes for 4.
सो अभी पूरा प्रेशर जो है वो, लेकिन बिल्कुल भी नहीं यहाँ पर चौकों के साथ यहाँ पर बातें चालू है यहाँ पर सुंदर की तरफ से।
Nice shot. 4 runs.
बेहतरीन शॉट और एक आता हुआ इस ओवर में अब तक 14 रन आ चुके हैं। बहुत बेहतरीन बल्लेबाजी यहाँ पर सुंदर की तरफ से आपको हमको देखने को मिल रही है। और आखिरी गेंद में और एक चौका लगाते हुए सुंदर परफेक्ट टाइमिंग के साथ मारा।
That goes for 4. Good shot.
बेहतरीन बल्लेबाजी यहाँ पर सुंदर की तरफ से हमें देखने को मिल रही है। और यहाँ पर जो हम कह रहे थे कि Wicket नहीं गंवानी है, लेकिन यहाँ पर यॉर्कर पे आउट होते हुए सुंदर 69 रन से मारे हैं यहाँ पर 24 गेंदों में, कोई नहीं।
Beaten all ends up.
अच्छी बल्लेबाजी थी।
Bit of a task for the new batsman here.
और यहाँ पर आखिरी बल्लेबाज और यहाँ पर आखिरी विकेट है, 52 रनों की ज़रूरत। देखना पड़ेगा कि क्या होता है इस मैच में। और यहाँ पर बेहतरीन शॉट लगाते हुए उमेश यादव सीधा छक्का मार दिया पहली गेंद पे इस ओवर के।
Absolutely middled that.
यहाँ पर अभी खोने के लिए कुछ भी नहीं है, सो ऊपर से उठा के खेलना चाहिए जितना हो सके।
और कृष्णा जो है प्रेशर में आते हुए, ओह यहाँ पर बेहतरीन shot.
Middle that one. Great timing.
अगर ये गेंद थोड़ी यहाँ वहाँ रहती तो सीधा फील्डर के हाथों में जाने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा थी, लेकिन गैप में की वजह से चौका मिलते हुए यहाँ पर फुल टॉस लगातार दो गेंदें डाल दिए यहाँ पर। थ्री की ज़्यादा पता नहीं है, सो इस वजह से ऐसा हो सकता है। और यहाँ पर फुल टॉस गेंद पे जो शॉट मारा है यहाँ पर बेहतरीन शॉट है।
Precision, just a great shot.
और यहाँ पर बाउंड्री मिलते हुए बैंगलोर की टीम को। दो गेंदें अच्छी डाली थी, लेकिन तीसरी गेंद फुल टॉस डाल के यहाँ पर पूरा प्रेशर जो वो हटा दिया है बल्लेबाज की सिर से। और अगली गेंद पे और एक चौका लगाते हुए यहाँ पर उमेश यादव,
Seeing the ball well out there, some solid shots.
बेहतरीन शॉट यहाँ पर उमेश यादव के बल्ले से हमें देखने को मिलता हुआ। लगातार दो गेंदों में दो चौके यहाँ पर उमेश यादव ने लगा दिया है। और यहाँ पर और एक तीसरी बाउंड्री आती हुई
Perfect technique and placement.
इस ओवर में बहुत ज़्यादा रन ले लिए हैं अभी तक, 5 गेंदों में 12 रन ले लिए। आखिरी गेंद और भी बची है, इसमें एक रन भी आ गया तो भी बहुत है, क्योंकि युजवेंद्र चहल को स्ट्राइक नहीं देनी है। और यहाँ पर आसानी के साथ एक रन आते हुए बेहतरीन बल्लेबाजी यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है उमेश यादव की तरफ से।
The batsmen were playing all their shots in that over. Really expansive.
खुद के पास ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्राइक रख रहे हैं।
This bowler really can get these spinning a long way.
और यहाँ पर Sunil Narine आते हुए, देखना होगा कि क्या करते हैं सुनील नरीन को।
Let's see how they go.
पहले गेंद पे तो एक ही रन ले लिया,
Oh, well fielded. That was headed to the boundary.
बस यहाँ पर Yuzvendra Chahal को एक तो एक रन निकाल के देना होगा, या तो फिर पांचों की पांच गेंदें जो है वो खेलनी होगी आसानी के साथ और बिना विकेट गवाए। अगर विकेट चली जाती है तो हो जाएगा, बैंगलोर यहाँ पर मैच हार सकती है। यहाँ पर ऐसा लग रहा था कि ऊपर से उठाने की कोशिश थी यहाँ पर युजवेंद्र चहल की, लेकिन उनके शॉट में ज़्यादा दम नहीं था, इस वजह से एक ही रन मिलता हुआ यहाँ पर। और यहाँ पर उमेश यादव ने बल्ला घुमाया और ये गई गेंद सीधा Boundary line के बाहर।
That deserved it. Poor delivery and rightly punished.
115 metre का एक लंबा छक्का यहाँ पर उमेश Yadav के बल्ले से हमें देखता हुआ। और यहाँ पर एक बेहतरीन गेंद, अगर ये गेंद अगर छोड़ने की अगर गलती करते हैं पर उमेश यादव तो बोल्ड हो सकते थे, क्योंकि टर्न बहुत ज़्यादा हुई थी गेंद। और यहाँ पर एक रन लेते हुए पांचवी गेंद में, आखिरी गेंद है, युजवेंद्र चहल को डॉट करनी है या तो फिर 2 रन। एक रन तो बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए मेरे हिसाब से, इससे अच्छा डॉट करते हैं। और यहाँ पर एक बेहतरीन डिफेंस यहाँ पर Yuzvendra Chahal की ओर से हमें देखने को मिलता हुआ।
Give away a bit too much there.
और यहाँ पर कृष्णा वापस से आते हुए, कृष्णा फुल टॉस बॉल ज़रूर डालेंगे एक ना एक तो इस ओवर में। और यहाँ पर आते ही डाल दिया, जैसा कि हमें पता था full toss ball ज़रूर डालेंगे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा प्रेशर में है।
They were on top of that one early and have dispatched it.
लेकिन कप्तान जो है कोलकाता टीम के, वो उनको ही गेंदबाजी दे रहे हैं दूसरे छोर से। सो ऐसा करना नहीं चाहिए था। यहाँ पर एक तो रसल को लाना चाहिए था या तो फिर किसी दूसरे गेंदबाज को लाना चाहिए था। अभी सिर्फ चाहिए 35 गेंदों में 13 रन। और यहाँ पर एक शानदार स्ट्रेट ड्राइव थी लेकिन एक ही रन मिलता हुआ।
They'll get a single.
यहाँ पर युजवेंद्र चहल है स्ट्राइक पे, थोड़ी कठिनाइयों को सामना करना पड़ेगा युजवेंद्र चहल को, लेकिन एक रन निकाल के देना चाहिए। और यहाँ पर आसानी के साथ एक run लेते हुए यहाँ पर 3 गेंदें बची है इस ओवर में।
Great fielding. That's a boundary saved.
देखते हैं क्या होता है। यहाँ पर अभी हम कह नहीं सकते कि ये मैच जो है बैंगलोर जीत जाएगी। और यहाँ पर एक बेहतरीन pull shot देखने को मिलता हुआ हमें उमेश यादव के बल्ले से, और एक बाउंड्री यहाँ पर इस ओवर में हमें देखने को मिल रही है।
Oh, that bat is all middle.
और 6 रन चाहिए यहाँ पर उमेश यादव को अपने 50 के लिए, और जीतने के लिए बैंगलोर को चाहिए 7 रन। और यहाँ पर एक बेहतरीन शॉट था लेकिन सिर्फ एक ही रन ले पाए। बेहतरीन फील्डिंग यहाँ पर देखने को मिल रही है हमें कोलकाता टीम की तरफ से।
Good work in the field there.
अभी भी हारे नहीं है मैच को, अभी भी समझते कि हम ये मैच जीत सकते हैं, यही जज्बा रहना चाहिए हर एक टीम में। आखिरी गेंद है, ओह यहाँ पर नहीं नहीं रन तो बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए यहाँ पर, लेकिन सीधा गेंद जो है वो Yuzvendra Chahal के हेलमेट को लगती हुई।
Gave a few too many away in that over. The left arm medium bowler is coming into the attack from the south end.
और यहाँ पर Harry Gurney आते हुए 5 over बचे और सिर्फ 6 रन चाहिए बेंगलुरु की टीम को जीतने के लिए। और जो बेहतरीन शॉट लगा है यहाँ पर उमेश यादव ने, लेकिन सिर्फ 2 ही रन मिलते हुए। अच्छी स्ट्रेट ड्राइव थी लेकिन उसमें ज़्यादा था Speed में ज़्यादा गति नहीं थी इस वजह से जो है, और शॉट में भी ज़्यादा ताकत नहीं थी, तो सिर्फ 2 ही रन आते हुए।
Very nice throw back there. Good fielding.
4 रन चाहिए टीम को जीतने के लिए। वो यहाँ पर एक बेहतरीन फील्डिंग, अगर एक अच्छी गेंद डाल देते हैं तो यहाँ पर विकेट जा सकती है बेंगलोर की टीम की, और ये मैच जो है कोलकाता जीत सकती है। सारी गेंदें यॉर्कर डालने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन फुल टॉस पड़ रही है। और यहाँ पर एक रन लेना नहीं चाहिए था मेरे हिसाब से तो, लेकिन ले लिया।
और यहाँ पर युजवेंद्र चहल जो है अभी स्ट्राइक पे आते हुए एक रन निकाल के देना चाहिए, 3 गेंदे। और यहाँ पर एक फुल टॉस गेंद नहीं, बेहतरीन फील्डिंग यहाँ पर देखने को मिलती है। यहाँ पर यॉर्कर डाल रहे हैं यहाँ पर गर्नी जो है, बस दो गेंदों को जो है फेस करना पड़ेगा सिर्फ युजवेंद्र चहल को। और यहाँ पर एक रन लेते हुए इनके थ्रो बहुत अलग जगह पे जा रहे हैं। और यहाँ पर 50 रन की partnership भी हो चुकी है Yuzvendra Chahal और उमेश यादव के बीच में।
That takes this partnership to 50.
और ये जो है आखिरी गेंद इस ओवर की, क्या पता इस ओवर की आखिरी गेंद पर ही जो है वो मैच ख़त्म हो जाए और 50 भी हो जाए। और यहाँ पर एक यॉर्कर और एक गेंद सीधा boundary line को, और ये मैच जीता है बैंगलोर ने।
Oh, what a good shot.
और इसी के साथ उमेश यादव ने भी अपने 50 रन कंप्लीट कर लिए आखिरी गेंद पे।
And that's 50 already. This has been a roaring performance.
बेहतरीन बल्लेबाजी आज भी हमें देखने को Milli
Managing to hang on to a win by one wicket, a nerve-wracking finish, but they got there in the end.
royal challenge Bangalore की टीम से। और आज की भी जो मैच है वो बहुत ज़्यादा Tough हुई, खेलने में मज़ा आ गया गाइस। आज तो भाई बहुत ज़्यादा मज़ा आया खेलने में। आज हार्ड मोड पे हम खेल रहे थे इस वजह से, और लेकिन फिर भी हमें जो मैच है वो जीत गए। शुरुआत में मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई, लेकिन बाद में मैं समझ गया कि कैसे खेलना है हार्ड में। तो हम ये मैच जो है आज का जीत चुके हैं एक विकेट के साथ। तो guys यार आपको ये मैच कैसी लगी यार please comment करके बताना, और इस video को लाइक करना, और अगर चैनल पे नहीं तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके जाना।
What a match that was. A very tight finish. Until next time, though, it's bye from us.
मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।